सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। bell icon दबाना ना भूलें।
और मृकुंडु नाम के एक ऋषि थे जिनके घर में संतान नहीं थी, तो वो भगवान शिव की आराधना करते रहे कि प्रभु आप कृपा करो, मेरे घर में संतान हो, मेरे आंगन में नन्हे कदमों से खेलने वाला कोई बालक आए। बहुत भक्ति करने के बाद भगवान प्रसन्न हुए और उनकी समाधि में दर्शन देते हुए भगवान ने कहा, दिया जा सकता है वरदान तुम्हें संतान का, लेकिन एक समस्या है आपके लिए। लंबी आयु का पुत्र मिल सकता है, लेकिन वो दुर्व्यसनी होगा, कुल का नाम डुबाएगा, तुम्हारा नाम डुबाएगा और इस धरती के लिए बहुत ही दुख देने वाला बनेगा। या फिर ऐसा बच्चा मिलेगा कि जो 16 साल तक ही जी पाएगा, लेकिन नाम ऊंचा कर जाएगा तुम्हारा, तुम्हें तार जाएगा और इस धरती की शोभा बनेगा वो। अब छोटी आयु वाला चाहिए या लंबी आयु वाला चाहिए? उस ऋषि ने कहा, प्रभु मैं आपकी शर्तें जो आप बता रहे हैं उनके आगे कुछ बोलने को तैयार नहीं हूं, बस ये जरूर कहना चाहता हूं, अगर छोटी आयु वाला लेकिन अपना और अपने कुल का नाम ऊंचा करे, भले छोटी आयु वाला बच्चा हो, वही दे दीजिए। और कृपा हो गई, उनके घर में संतान हुई। और जैसे ही उनके 15 साल की उम्र सामने आई तो उनको ध्यान आया कि हम इस समय एक वर्ष के लिए ही इस धरती पर हैं। और उस बच्चे ने ज्ञान विज्ञान में, धर्म में, कर्म में और अनेक अनेक कार्यों में जो लोग जाकर 25-30 साल के बाद जो होश आती है, उस बच्चे को 10 साल की उम्र में ही वो ज्ञान हो गया था। यश पाया, सब लोगों का आशीर्वाद उसको मिले।
थोड़े दिन रह गए तो किसी ऋषि ने आकर के कहा कि देखो, तुम कितने भी अच्छे इंसान क्यों ना हो, लेकिन आयु उतनी ही रहेगी जितनी तुम्हें मिली है। तो उनके पिता ने कहा, कोई बचने का तरीका है कि देखिए, भाग्य में जो लिखा वो तो उतना ही होगा, लेकिन अगर आप इस बच्चे को एक चीज सिखा दें, आशीर्वाद लेने का तरीका, तो हो सकता है कि किसी ऋषि का आशीर्वाद इसको फल जाए, और ऐसा फल जाए कि जो इसके भाग्य में उससे भी ज्यादा इसको मिल जाए। बच्चे ने ये बात सुन ली और उसने सबको प्रणाम करना शुरू किया, और वो भी बड़ी विधि से, बहुत श्रद्धा से, बड़ी भावना से। जैसे लोग हाथ मिलाते हैं ना, कुछ तो वे हाथ मिलाते हैं जिनको खुद ही पता नहीं रहता ये था कौन जिससे हाथ मिलाया अभी। और कुछ वे होते हैं कि अगर किसी से हाथ भी मिलाएं तो इतने हृदय से, भाव से कि उस आदमी को भी जिससे मिलाया उसे भी याद रहता, कोई मिला है हमसे, हृदय से मिला है, अपनापन लगा है। इस बच्चे ने सबको इसी तरह से आदर से सम्मान देना शुरू किया, प्रणाम करना शुरू किया। तो एक दिन सप्त ऋषि उसके सामने से चले जा रहे थे, इसने दूर से देखा, दौड़ता हुआ गया, दंडवत प्रणाम किया, एक एक को सामने उनकी परिक्रमा की और साथ में कहा कि मेरी ओर से, मेरे पूर्वजों की ओर से, मेरे परिवार की ओर से, सबकी ओर से प्रणाम स्वीकार करो। अब सबके मुंह से, सात ऋषि थे, सबके मुंह से एक साथ निकला, चिरंजीवी भव। अब इस बात को सुनते ही उस बच्चे ने कहा, भगवान आप कोई और आशीर्वाद दे दीजिए, इसे हटा लीजिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपकी वाणी झूठी हो, क्योंकि मुझे तो मेरे पिता ने पाया तो शिवजी ने सोलह साल की आयु ही बताई थी, और अब जीवन का समय समाप्त हो गया, अब पांच सात दिन ही बाकी बचे हैं।
तो उन्होंने कहा कि आशीर्वाद हृदय से निकला करता है, उसमें दिमाग नहीं लगाना होता। और मांगने वाले को भी वैसा ही हृदय से आशीर्वाद मांगने के लिए प्रणाम करना चाहिए। तुमने हृदय से किया तो हमने भी हृदय से ही आशीर्वाद दिया। बच्चा बोला, पर प्रभु वो पूरा होगा कैसे? तो सबने वहीं खड़े होकर ब्रह्मा जी की उपासना की। और ब्रह्मा जी की उपासना की तो ब्रह्मा जी के दर्शन हुए। एक साथ सारे मिलकर जब प्रार्थना कर रहे थे तो भगवान ब्रह्मा जी विधाता सामने प्रकट हुए, क्या चाहते हो? तो इन्होंने बच्चे को आगे किया और कहा, प्रणाम करो। अब बच्चे को जो मंत्र आते थे, जैसी विधि आती थी, उसी अनुसार उसने जो प्रणाम किया। तो ब्रह्मा जी ने भी सोचा कि बात तो इन लोगों से करनी है, पर इसको तो आशीर्वाद देके टालो। उन्होंने कहा, चिरंजीवी भव। अब जैसे उन्होंने भी चिरंजीवी भव कहा तो सप्तऋषि एक साथ बोले, महाराज हमारी तो बला टली और आपकी तरफ बात आ गई। कैसी बला? बोले, या तो हमारी भी वाणी झूठी और आपकी भी वाणी झूठी, या फिर हम भी सच्चे और आप भी सच्चे। हमने भी ऐसा ही आशीर्वाद दिया और आपने भी ऐसा दिया, लेकिन इस बच्चे की आयु सोलह साल तक की थी और महाराज आप तक पहुँचते पहुँचते कई दिन तो हमें भी लग गए। अब इस बच्चे के पास दो ढाई दिन ही बचे। उन्होंने कहा, जो पालनहारा है उसने ही अन्न जल सबका लिखा होता है, तो उनकी स्तुति करो। तो विष्णु भगवान की स्तुति की गई, उन्होंने भी इसी तरह से चिरंजीवी भव कह दिया। अब ब्रह्मा जी भी मुस्कुराए कि चलो अब हमारी वाणी तो जहाँ है, लेकिन इधर इन्होंने भी बोल दिया। और सारे ऋषि जो है नीचे देखकर मुस्कुराए, बोले अब कुछ बात बनेगी, लेकिन शिवजी ने अटकाव किया हुआ है। तो उन्होंने भी कहा कि महाराज आपने आशीर्वाद दे दिया चिरंजीवी भाव का, लेकिन बच्चे बच्चे की आयु इतनी है नहीं, बोले, जिन्होंने आशीर्वाद दिया इनको दुनिया में आने का, अब उन्हीं के पास चलते हैं। अब ब्रह्मा, विष्णु और सप्तऋषि और ये मृकंडु का पुत्र सारे मिलकर पहुँच गए। शिवजी ने देखा तो सबसे कुछ पूछना ही चाहते थे, इतनी देर में सबने बच्चे को आगे कर दिया और उससे कहा आगे करो प्रणाम, तुम्हें तो यही आता है। अब उसने एकदम जो है, भोलेनाथ आनंददाता दयालु प्रभु प्रणाम स्वीकार करो। उनके भी मुँह से निकला चिरंजीवी भव। अब जब ये मुँह से निकल गया तो सबने मन मन में सोच लिया कि पहले तो सप्तऋषि सोच रहे थे हमारे मुँह से निकला था, हम सोचते थे हमारी वाणी झूठी हो जाए, कहीं लाज रहे कैसे। तो ब्रह्मा जी ने भी ऐसे ही बोल दिया, विष्णु जी ने भी बोल दिया, अब तो भोलेनाथ ने भी बोल दिया। इसका मतलब अब तो सबकी ही वाणी सच होगी या फिर सबकी झूठी। सप्तऋषि जब ऐसे सोच रहे थे, अब ऐसी स्थिति में भगवान शंकर ने बच्चे से पूछा, तुम कौन हो? बोले, आपने आशीर्वाद दिया था मेरे पिता मृकंडु को कि तुम्हारे घर में संतान होगी और 16 साल तक के लिए ही तुम दुनिया में रहोगे। लेकिन अब इन लोगों ने सबने आशीर्वाद दिया चिरंजीवी रहने का। ये क्रम कब से चल रहा है आशीर्वाद वाला? ब्रह्मा जी के पास से इधर से ये जो तुम देवलोक तक आए, बोले जी 4 दिन से चल रहा है, बाकी दिन तो सप्तऋषियों के साथ चल रहा था। तो उन्होंने कहा कि अच्छा, जो मेरे 4 दिन होते हैं ना, उतनी आयु तुम्हें प्राप्त होगी। सब मुस्कुराए, लेकिन वो बच्चा सोचने लगा कि बस 4 ही दिन दिए। ब्रह्मा जी ने कहा कि तुम ये हिसाब लगा नहीं पाओगे कभी भी बच्चे। ये 4 युग जितने भी हैं ना, 4 युग का समय वो ऐसा एक दिन, और ऐसे मिलाते मिलाते 4 दिन तो मतलब समझ लीजिए कि अभी सृष्टि को हुए 350 करोड़ साल माने जाते हैं इस धरती पर मनुष्य के आए हुए, और 700 करोड़ साल पहले धरती बनी, 1400 करोड़ साल पहले ब्रह्मांड बना था।
और अभी हम आधे तक पहुंचे हैं, आधा समय इसका रहेगा। तो ऐसे करते करते 700 करोड़ का समझ लीजिए कि एक पूरा क्रम कल्प का चलेगा। उसके बाद में फिर आगे कि ऐसे ऐसे चलते चलते तो 4 दिन पूरे होंगे। तो बच्चे ने कहा इसका मतलब? बोले न जाने कितनी पीढ़ियां आएंगी जाएंगी, कितने लोग आएंगे जाएंगे, लेकिन तुम मरने वाले नहीं, क्योंकि शिव जी का आशीर्वाद तुमको मिल गया। तो जो चिरंजीवी लोगों की सुबह सुबह प्रार्थना की जाती है, उनमें उस बच्चे का नाम भी लिया जाता है जिसका नाम है मार्कंडे। लेकिन मैं आपको बताने लगा हूं कि विधि पूर्वक प्रणाम करने का भी परिणाम क्या होता है कि जिसके पास आयु नहीं थी उसको आयु भी मिल जाती है।